बिहार को पर्यावरण संकट से उभारने और इस विषय पर देश में उदाहरण बनने के उद्देश्य से राज्य में पंद्रह अगस्त को जल-जीवन हरियाली जागरूकता अभियान शुरू होने जा रहा है... मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस अभियान की शुरुआत करने वाले हैं... गांधी मैदान में स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराने के बाद इस अभियान को शुरू करने की घोषणा की जाएगी... दरअसल जल-जीवन हरियाली अभियान के तहत सरकारी कुआं, तालाब और आहर की पूरी मरम्मत की जाएगी... पंद्रह अगस्त से दिसंबर तक इस अभियान को युद्ध स्तर पर चलाया जाएगा... इसके लिए ग्रामीण विकास विभाग को नोडल विभाग बनाया गया है... कृषि, पशु मत्स्य संसाधन, नगर विकास, जल संसाधन, लघु जल संसाधन, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन, पी एच डी, ऊर्जा और पंचायती राज विभाग को भी इसमें शामिल किया गया है... मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर पुलिस की विशेष टीम ने अवैध कब्जे वाले कुओं और तालाबों को ढूंढकर मुख्य सचिव को इसकी संख्या उपलब्ध करा दी गई है... ऐसा माना जा रहा है कि अब तक करीब दो लाख ऐसे कुओं की जानकारी मिल पाई है और ग्यारह जिलों से जानकारी अभी आनी बाकी है... सभी जिलों से रिपोर्ट आई तो अवैध कब्जे वाले कुओं की संख्या तीन लाख को पार कर जाएगी... वहीं इस अभियान के तहत सरकारी और निजी भवन पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगेगा... हरियाली लाने के लिए बड़े स्तर पर पौधारोपण होगा... इसमें सभी सरकारी अधिकारी और कर्मी के अलावा जनप्रतिनिधि भी सहभागी होंगे... News desk.